नमस्कार दोस्तों, सभी साथियों को जय हिंद जय भारत। Veda Classes में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा के लिए हम लोग क्ला-, क्लासेस कर रहे हैं और अभी हम इतिहास की क्लासेस यानी कि हिस्ट्री की क्लासेस कर रहे हैं और साथ ही साथ में जो टॉपिक हम पढ़ते हैं उसी का हम तुरंत ही या दूसरे सेशन में लेकिन उसी दिन क्विज या उससे संबंधित प्रश्न हम कर लेते हैं। तो आज की हमारी ये दूसरी क्लास है हिस्ट्री की और जिसमें आज का हमारा टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता या सैंधव सभ्यता यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन। और इसके पहले हमने प्राचीन भारत के बारे में यानी कि एकदम बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था, उससे भी संबंधित प्रश्न दिए गए हैं। तो यदि आपने उसको नहीं देखना, देखा है तो इस वीडियो के बाद आप उसको भी, उस क्लास को भी देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्लास है। और इसके बाद हम शुरू कर, अ, करने वाले हैं पॉलिटी की क्लास भी और हिंदी के क्विज शुरू करने वाले हैं हम, ठीक है। तो चलिए बिना देर के हुए चलते हैं आज की क्लास पे। लेकिन दोस्तों आगे चलने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे कि आपको सभी क्लासेस और क्विजेस साथ ही साथ में एग्जाम अपडेट्स और नई भर्ती परीक्षाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो आज हमारा है इंडस वैली सिविलाइजेशन या हड़प्पा सभ्यता। तो हड़प्पा सभ्यता जो थी यह भारतीय उपमहाद्वीप में नगरीय क्रांति को दर्शाती है, यानी कि एक तरह से इसमें जो नगर निर्माण थे, ग्रामीण नहीं थी, ये एक तरह की नगरीय क्रांति यानी कि शहरी, शहरी सभ्यता थी जो हमारी हड़प्पा सभ्यता थी। इसका जो क्षेत्रीय विस्तार है, नगर नियोजन यानी कि जितने क्षेत्रों में ये जहाँ जहाँ कर कई सारे क्षेत्रों में यह फैली हुई थी, नगर नियोजन जिस तरह से शहरों में आज के स-, आज के शहरों से भी उन्नत इसका नगर नियोजन या इसकी व्यवस्था थी। साथ ही साथ में यहाँ की सामाजिक और सांस्कृतिक विविधता इसे एक विशिष्ट सभ्यता या उत्कृष्ट सभ्यता के रूप में स्थापित करती है। इस सभ्यता का मेसोपोटामिया की सभ्यता के समकालीन माना जाता है। यहाँ से प्रश्न बनता है, हड़प्पा सभ्यता किस सभ्यता के समकालीन मानी जाती है? तो हड़प्पा की सभ्यता को मेसोपोटामिया सभ्यता के समकालीन माना जाता है। लेकिन जो हड़प्पा सभ्यता थी यह मेसोपोटामिया की सभ्यता से कहीं अधिक उन्नत थी, ठीक है। दूसरा प्रश्न जो आता है कि यह एक कांस्ययुगीन अथवा प्राक ऐतिहासिक सभ्यता थी। तो प्राक ऐतिहासिक सभ्यता थी यानी कि प्राग ऐतिहासिक सभ्यता जिसकी लिपियों को या पढ़ा नहीं जा सकता या उसके बारे में साक्ष्य कम है, लेकिन सभ्यता इस हड़प्पा सभ्यता के बारे में काफ़ी साक्ष्य हैं और यह एक कांस्य युगीन सभ्यता है। कैसी सभ्यता है? कांस्य युगीन सभ्यता है। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो यह एक कांस्य युगीन सभ्यता है।
इसका जो कालक्रम यानी कि यह कितनी वर्ष पुरानी है, तो यह लगभग 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व पुरानी है। और इस तिथि की गणना किस विधि के द्वारा? कार्बन सी फोर्टीन डेटिंग विधि। किसके द्वारा? कार्बन सी फोर्टीन डेटिंग विधि के द्वारा इसकी तिथि की गणना की गई है। तो यह प्रश्न भी पूछा जाता है कि इसका कालक्रम या कितनी पुरानी यह सभ्यता है। दूसरी बात, इस सभ्यता की जो तिथि है वह किस विधि द्वारा पता लगाई गई है, तो carbon C four, carbon dating C fourteen के द्वारा इसका पता लगाया गया है। हड़प्पा सभ्यता की जो सबसे पहले खोज थी वह दयाराम साहनी के द्वारा 1921 में की गई थी। तो यहाँ से सीधे प्रश्न बनता है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी के द्वारा 1921 में की गई थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल गुजरात से मिले हैं। ठीक है, जब से यानी कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सबसे ज़्यादा जो स्थल हैं हड़प्पा सभ्यता से संबंधित वह कहाँ पर? गुजरात से मिले हैं। सिंधु सभ्यता की लिपि चित्रात्मक थी। कैसी थी? चित्रात्मक, यानी कि उसमें अक्षर ना होकर चित्रों के माध्यम से वह लिपि थी। इसे दाईं से बाईं ओर लिखा जाता था, यानी कि जैसे हम लोग इधर से लिखते हैं, लेकिन जो सिंधु सभ्यता थी वह दाईं से, दाईं से बाईं ओर लिखा जाता था। और मान लीजिए कि यहाँ पर खत्म हो गया तो फिर यहाँ से शुरू कर दिया जाता था। ठीक है, तो यह दाईं से बाईं ओर लिखा जाता था। सिंधु सभ्यता के लोगों ने घरों तथा नगरों के विन्यास के लिए ग्रीड पद्धति अपनाई थी। सीधे प्रश्न पूछा जाएगा, सिंधु सभ्यता के लोगों ने घरों तथा नगरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति को अपनाया था? तो ग्रीक, जो ग्रीड पद्धति थी, नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए, विभाजन के लिए ग्रीड पद्धति अपनाई गई थी। ठीक, आगे चलते हैं। सैंधववासी मिठास के लिए शहद का प्रयोग करते थे। सैंधववासी मिठास के लिए किसका प्रयोग करते थे? शहद का प्रयोग किया जाता था। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय सिंधु सभ्यता से ही है। ध्यान दीजिएगा कहाँ पर प्रश्न सीधा पूछा जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय किस से है? तो उसका अभिप्राय सिंधु सभ्यता से है। मेलुहा शब्द का अभिप्राय सिंधु सभ्यता से है। सिंधु सभ्यता का शासन वणिक वर्ग के हाथ में थे, यानी कि लगभग वणिक यानी कि व्यापारियों के हाथ में था। किसके? ऐसा संभवतः माना जाता है व्यापारियों के हाथ में इस सभ्यता का शासन वणिक वर्ग या व्यापारी वर्ग के हाथ में था। वणिक से याद आया, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, जो ऋग्वेद था, तो ऋग्वेद के समय में जो व्यापारी होते थे उन्हें क्या पणि कहा जाता था, यह याद रखिएगा। जो ऋग्वेद में जो व्यापारी होते थे उन्हें पणि कहा जाता था। ठीक, फिर आते हैं यहाँ पर, तो सिंधु सभ्यता में जो वणिक वर्ग यानी कि जो व्यापारी वर्ग था उसके हाथ में संभवतः शासन रहा होगा। आग में पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। ठीक है, आग में पट-, पकी हुई मिट्टी को क्या कहा जाता है? टेराकोटा कहा जाता है। तो प्रश्न आएगा टेराकोटा क्या है? प्रश्न आएगा टेराकोटा क्या है? उसमें से कई ऑप्शन दिए रहेंगे, लेकिन आपका सही ऑप्शन क्या होगा? आग में पकी हुई मिट्टी टेराकोटा है। सिंधु सभ्यता के लोग तलवार से परिचित नहीं थे, और सिंधु सभ्यता के लोग यदि तलवार से परिचित नहीं थे तो वे लोहे से भी परिचित नहीं थे, यह भी बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। वे सिंधु सभ्यता के लोग तलवार से परिचित नहीं थे। आगे चलते हैं, सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल कौन-कौन से हैं, उनकी खोज कब हुई, उनकी खोज किसने की, किस नदी के किनारे पर हैं और वह कहाँ पर स्थित हैं, ठीक है। इसका पीडीएफ आपका, यानी कि जो इसका पीडीएफ है वह हमारे टेलीग्राम ग्रुप से या WhatsApp Channel से मिल जाएगा। दोनों का ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो सब, सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थलों के बारे में बात करें यदि, तो पहला हमारा है हड़प्पा। हड़प्पा किस नदी के किनारे पर है? रावी नदी के किनारे पर है और इसकी जो खोज की गई थी वह दयाराम साहनी के द्वारा 1921 में की गई थी और वर्तमान में यह पाकिस्तान के मोंटेगेरी स्थान पर स्थित है, ठीक है। दूसरा चलते हैं मोहनजोदड़ो। तो मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के स्थान पर है, सिंधु नदी के किनारे पर है और इसकी खोज राखल दास बनर्जी के द्वारा की गई थी, 1922 में की गई थी और यह भी पाकिस्तान में ही स्थित है। अगला है चंदूहड़ो। तो चंदूहड़ो भी सिंधु नदी के घाटी पर स्थित है और चंदूहड़ो की खोज 1931 ईस्वी में गोपाल मजुमदार के द्वारा की गई थी और यह तीनों ही यहाँ पर पाकिस्तान के सिंध प्रांत में ही स्थित हैं, ठीक है। हड़प्पा रावी नदी, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी, चंदूहड़ो सिंधु नदी, ठीक। इसके आगे चलते हैं कालीबंगन। जो कालीबंगन है वह घग्गर नदी के किनारे पर स्थित है। इसकी खोज 1953 में बीबी लाल और बीके थापर ने की थी और जो कालीबंगन है ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिला में स्थित है। का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो कालीबंगन कहाँ पर? हर राजस्थान के हनुमानगढ़ जिला में स्थित है। अभी आगे हम एक एक सभी स्थानों को देखेंगे। फिर आता है कोटदे जी, कोटत जी। तो जो कोटत जी है वह सिंधु नदी के किनारे पर स्थित है। इसकी खोज 1953 में फैजल अहमद ने की थी और यह सिंध प्रांत में स्थित है। आगे रंगपुर, जो रंगपुर है यह मादर नदी के किनारे पर स्थित है और इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। जो रंगपुर है यह कहाँ पर? गुजरात में स्थित है। अगला है रोपड़। रोपड़ सतलुज नदी के किनारे पर स्थित है और इसकी खोज यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन चौवन में की गई थी। और यह जो रोपड़ है यह कहाँ पर? सतलुज, सतलुज नदी के किनारे पर पंजाब राज्य में स्थित है। अगला है लोथल। लोथल भोगवा नदी के किनारे पर स्थित है और यह है 1955 में रंगनाथ राव के द्वारा इसे खोजा गया था। और जो लोथल है यह भगवा नदी के किनारे पर गुजरात में, गुजरात के अहमदाबाद में है यह।
आगे आलमगीरपुर, आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे है और इसे भी यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ अट्ठावन में खोजा था और यह उत्तर प्रदेश के मेरठ में है। तो उत्तर प्रदेश वालों, पुलिस के लिए आज यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो यह आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, इसमें से आपको कुछ भी ना छूटे। यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा स्थल है आलमगीर, वह किस नदी के किनारे पर है? हिंडन नदी के किनारे पर। इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा की गई। कब की गई? उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई। और यह कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में यह स्थित है। ठीक है, याद आपको हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चंदूहड़ो, कालीबंगन, रंगपुर, रोपड़, लोथल और धौलावीरा इतने करने हैं, लेकिन सबसे आपके लिए इम्पोर्टेंट है आलमगीर। यह सबसे आपका इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपके यह उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अगला आता है सुतकांगडोर और यह दास नदी के किनारे पर स्थित है। इसकी खोज उन्नीस सौ बासठ में जॉर्ज डेल्स के द्वारा की गई थी। यह पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट है बनमाली। तो बनमाली रंगोई नदी के किनारे पर स्थित है। इसकी खोज उन्नीस सौ चौहत्तर में रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा की गई थी और यह हरियाणा हिसार में स्थित है। धौलावीरा यह गुजरात कच्छ में स्थित है और इसकी खोज उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा ही की गई थी। ये वीडियो को आप सुबह शाम देखेंगे या दिन में दो बार देखेंगे तब भी आप इसको पूरा याद कर सकते हैं। आप आगे चलते हैं महत्वपूर्ण नगरों से संबंधित तथ्य, यानी कि जो अलग-अलग अभी हमने नगर पढ़े उनसे संबंधित तथ्य हम देखते हैं। तो उनसे जो उसमें पहला सबसे इम्पोर्टेंट या सबसे महत्वपूर्ण है वह है हड़प्पा। तो हड़प्पा को आपको पता है कि हड़प्पा राखलदास बनर्जी के द्वारा उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में खोजा गया था। कब? उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में खोजा गया था। और हड़प्पा अभी वर्तमान में कहाँ पर है? पाकिस्तान में है। और यह किस नदी किनारे पर? रावी नदी के किनारे पर हड़प्पा स्थित है। हड़प्पा से नटराज के नृत्य करती हुई मूर्ति, प्रस्तर की एक मूर्ति मिली है। तो प्रश्न पूछेगा सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थान से नटराज की नृत्य करती हुई मूर्ति मिली है? तो यह हड़प्पा से मिली है। ठीक है, स्टुअर्ट पिगट ने इसे अर्ध औद्योगिक नगरी कहा है। ठीक, अर्ध औद्योगिक नगरी सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल को माना जाता है? तो अर्ध औद्योगिक नगरी हड़प्पा को माना जाता है। किसके द्वारा कहा गया यह? यह स्टुअर्ट पिगट के द्वारा कहा गया। क्यों कहा गया? क्योंकि यहाँ के निवासियों का जो बड़ा भाग था वह व्यापार में, तकनीकी क्षेत्र आदि कार्यों में लगा हुआ था, जिसकी वजह से हड़प्पा को स्टुअर्ट पिगट ने अर्ध औद्योगिक नगरी का नाम दिया। उन्होंने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को, उन्होंने यानी कि किसने? स्टुअर्ट ने ही, स्टुअर्ट ने ही हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा। क्या कहा? विस्तृत साम्राज्य की एक जुड़वा राजधानी कहा। ठीक है, आगे चलते हैं मोहनजोदड़ो पर। तो जो मोहनजोदड़ो है, मोहनजोदड़ो किस नदी किनारे पर? सिंधु नदी के किनारे पर पाकिस्तान में स्थित है और इसकी खोज उन्नीस सौ बाईस में राखलदास बनर्जी के द्वारा की गई थी।
इसी तरह से इसके आगे देखते हैं जो मोहनजोदड़ो है, मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह क्या होता है? मृतकों का टीला। और मोहनजोदड़ो के जो लोग रहते थे, यानी कि जो मोहनजोदड़ो के निवासी थे, वह तांबे और टिन को मिलाकर कांसे का निर्माण किया करते थे, ठीक है। और जो टिन का निर्यात, सॉरी, टिन का जो आयात किया जाता था वह कहाँ से? मेसोपोटामिया से ही टिन का आयात किया जाता था, ठीक है। टिन का आयात कहाँ से? मेसोपोटामिया से टिन का आयात करते थे और ये तांबे और टिन को मिलाकर कांसे का निर्माण करते थे, ठीक है। तो यह बात भी आपको ध्यान रखनी है। मोहनजोदड़ो से बृहद स्नानागार, अन्नागार, पुरोहित की मूर्ति आदि मिले हैं। और जो यहाँ से मिला अन्नागार है वह सिंधु घाटी सभ्यता की या सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी, ठीक है। और यहाँ से एक कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति मिली है। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं। यहाँ पर जो आपका हड़प्पा सभ्यता है, यहाँ से नटराज के नृत्य करती मूर्ति, प्रस्तर की मूर्ति मिली है। लेकिन जो आपका मोहनजोदड़ो है, मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक मूर्ति मिली है जो द्रव्य मोम विधि से बनाई गई है, ठीक है। तो यदि आपसे पूछे कि नर्तकी कांस्य से बनी नर्तकी की मूर्ति कहाँ मिली है, तो मोहनजोदड़ो में मिली है। जबकि नटराज के नृत्य करती मूर्ति कहाँ से मिली, तो वह हड़प्पा से मिली है, ठीक है। आगे चलते हैं। मोहनजोदड़ो से एक शील पर तीन मुख वाले देवता, जिसे पशुपतिनाथ कहा गया, की मूर्ति मिली है। और पशुपतिनाथ के चारों ओर हाथी, गेंडा, चीता, भैंसा पर विराजमान है। तो यह चारों जानवरों के नाम भी आपको याद रखने हैं, ठीक। यहाँ से मानव कंकाल भी मिले हैं जो नरसंहार का अनुमान लगाते हैं, यानी कि जो मानव कंकाल मिले हैं मोहनजोदड़ो से, उसकी खोपड़ी में घाव या छेद जैसे हैं खोपड़ी में, जिसकी वजह से यहाँ पर नरसंहार का अनुमान लगाया जा सकता है। अगला हमारा है चंदूघड़ो। तो चंदूघड़ो में जो चंदूगढ़ है, चंदूघड़ो को एक बार देख लीजिए। चंदूघड़ो सिंधु नदी के किनारे पर स्थित है, जिसकी खोज 1931 में गोपाल मजूमदार के द्वारा की गई थी, ठीक। यह भी आपका यहाँ पर भी रिवीजन हो गया। चंदूघड़ो भी एक औद्योगिक केंद्र था, यानी कि जो आपका हड़प्पा सभ्यता थी उसका एक औद्योगिक केंद्र था चंदूघड़ो। चंदूघड़ो से मणिकारी मुहर बनाने का आ, काम, यानी जहाँ पर मणिकारी मणि रत्न बनाए जाते थे, मुहरें बनाई जाती थी, भार माप, भार और माप के जो बाट होते थे, जो वजन मापने के काम में आते थे, वह ये सारी चीज़ें चंदूघड़ों में बनाई जाती थी। और चंदूघड़ों से ही मनके बनाने का कारखाना मिला है। तो यदि आपसे पूछे कि मनके बनाने का कारखाना कहाँ से मिला, तो चंदूघड़ों से मिला। और उसकी खोज किसने की थी? अर्नेस्ट मैके ने, ठीक है। किसने की थी? मनके बनाने के कारखाने की खोज किसने की? अर्नेस्ट मैके ने की थी। और चंदूघड़ों से वक्राकार ईंटें भी मिली हैं, ठीक है। इतनी बातें आपको चंदूघड़ों के बारे में याद रखनी है। आगे है लोथल। तो लोथल के बारे में एक बार फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो लोथल है यह गुजरात अहमदाबाद में स्थित है और यह भगवा नदी के किनारे पर स्थित, जिसकी खोज 1955 में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी।
इसके बाद जो लोथल है, लोथल से डॉक यार्ड यानी कि गोदीवाड़ा या बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, अतः यह सिंधु सभ्यता का बंदरगाह था। ठीक है, तो जो यदि आपसे पूछे कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से डाक यार्ड या बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं या बंदरगाह कौन सा था, तो यह होगा लोथल। और लोथल से ही चावल के प्रथम साक्ष्य मिले हैं, धान की खेती के प्रथम साक्ष्य। चावल के पूछ सकता है या धान की खेती के पूछ सकता है, दो में से कोई भी पूछ सकता है। तो चाहे आप धान का कहिए या चावल का कहिए, दोनों के जो प्रथम साक्ष्य हैं वह लोथल से मिले हैं। और सिंधुकालीन जो घोड़े थे उनके अस्थि पंजर यानी घोड़ों के अस्थि पंजर भी यहाँ से मिले हैं। लेकिन जो अस्थि पंजर है वो कई सारे स्थानों से मिले, जैसे कालीबंगा में भी अस्थि पंजर मिले हैं। ठीक, तो ऐसे जो एक से ज़्यादा जगहों पर होते हैं उन्हें नहीं पूछा जाएगा। आगे है कालीबंगा। तो कालीबंगा का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह होता है काले रंग की चूड़ियाँ। ठीक है, कालीबंगा कहाँ पर स्थित है यह आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो कालीबंगा है वह राजस्थान के हनुमानगढ़ जिला में स्थित है। किस नदी के किनारे पर? घग्गर नदी के किनारे पर स्थित है। और इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन में बीबी लाल और बी के थापर के द्वारा की गई थी। ठीक है, तो यहाँ से जो कालीबंगा है इसका शाब्दिक अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। और यहाँ के भवनों का निर्माण किससे? कच्ची ईंटों से हुआ है। यह इंपॉर्टेंट है। बाकी तो वैसे ज़्यादातर पकी ईंटों के थे, लेकिन जो कालीबंगा था, कालीबंगा से कच्ची ईंटों से भवनों का निर्माण या घरों का निर्माण हुआ है। ठीक है, यहाँ से भी घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं, लेकिन जुते हुए खेत या जोते गए खेत और नक्काशीदार ईंटों का प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है? वह कालीबंगा से मिला है। ठीक है, आगे चलते हैं बनवाली पर। तो बनवाली कहाँ पर है? हरियाणा हिसार में है। और यहाँ से मिट्टी के हल के प्रारूप मिले हैं, यानी कि जो मिट्टी के हल होते थे उसके प्रारूप बनवाली हरियाणा से मिले हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जो आपकी थ्योरी क्लास में जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वह इतनी ही थी। हम बाकी जो चीज़ें हैं वह आपके हम क्यूज़ वाले सेशन में इसको कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे क्यूज़ वाले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।